अब हम बात करेंगे गुरु के नुस्खे की। गुरु के नुस्खे में आज हम आपको बताएंगे कि आज सावन महीने का दूसरा सोमवार है। सावन का महीना खास तौर से देवाधिदेव mahadev के लिए बहुत ही अच्छा मानते हैं, उनको अति प्रिय है। तो देवाधिदेव mahadev को यह सावन का महीना अति प्रिय। इसमें अगर आप पूजा पाठ करते हैं, भगवान शिव की आराधना करते हैं, तो इससे भगवान शिव अति प्रसन्न होते हैं। कहते हैं कि यह भगवान शिव का बहुत ही प्रिय महीना है। आशुतोष तुम औघड़दानी, आरत हरहु दिन जनजानी। अगर आप इस मंत्र का जप करते हैं तो आपकी सारे संकटों का समाधान भगवान bholenath करते हैं। भगवान भो-, bholenath अपने भक्तों पर कृपा बरसाते हैं। अगर कोई जातक को लगता है कि शादी नहीं हो रही है, शादी के लिए लेकर के दिक्कत है, तो आज सोमवार के ही दिन आप क्या करें कि भगवान bholenath की आराधना करें, उनके, उनके नाम पर व्रत रहें और किसी सुहागिन महिला को सुहाग की वस्तु दान करें और कम से कम तीन माला ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करें। और भगवान bholenath को कहते हैं कि बड़े सहज हैं, सरल हैं, औघड़दानी हैं, ये बहुत जल्दी भक्तों पर प्रसन्न हो जाते हैं। तो सावन के सोमवार को आप अगर इनकी पूजा करते हैं तो आपकी सारी मनोरथ भगवान bholenath की कृपा से पूर्ण होती है। तो आप इनकी शरण में रहें और इनसे आशीर्वाद लीजिए, आपका सारा कार्य सिद्ध होगा। भाग्य गुरु। अब हम बात करेंगे गुरु के नुस्खे की। गुरु के नुस्खे में आज हम आपको बताएंगे कि आज सावन महीने का दूसरा सोमवार है। सावन का महीना खास तौर से देवाधिदेव mahadev के लिए बहुत ही अच्छा मानते हैं, उनको अति प्रिय है। तो देवाधिदेव mahadev को यह सावन का महीना अति प्रिय। इसमें अगर आप पूजा पाठ करते हैं, भगवान शिव की आराधना करते हैं, तो इससे भगवान शिव अति प्रसन्न होते हैं। कहते हैं कि यह भगवान शिव का बहुत ही प्रिय महीना है। आशुतोष तुम औघड़दानी, आरत हरहु दिन जनजानी। अगर आप इस मंत्र का जप करते हैं तो आपकी सारे संकटों का समाधान भगवान bholenath करते हैं। भगवान भो-, bholenath अपने भक्तों पर कृपा बरसाते हैं। अगर कोई जातक को लगता है कि शादी नहीं हो रही है, शादी के लिए लेकर के दिक्कत है, तो आज सोमवार के ही दिन आप क्या करें कि भगवान bholenath की आराधना करें, उनके, उनके नाम पर व्रत रहें और किसी सुहागिन महिला को सुहाग की वस्तु दान करें और कम से कम तीन माला ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करें। और भगवान bholenath को कहते हैं कि बड़े सहज हैं, सरल हैं, औघड़दानी हैं, ये बहुत जल्दी भक्तों पर प्रसन्न हो जाते हैं। तो सावन के सोमवार को आप अगर इनकी पूजा करते हैं तो आपकी सारी मनोरथ भगवान bholenath की कृपा से पूर्ण होती है। तो आप इनकी शरण में रहें और इनसे आशीर्वाद लीजिए, आपका सारा कार्य सिद्ध होगा। भाग्य गुरु।